Hello friends, welcome to our new video of Reliance Capital. तो फ्रेंड्स, इंसॉल्वेंसी प्रोसेस की जो कंपनीज की लिस्ट है वो काफ़ी हमें जो है बढ़ती हुई नजर आ रही है अभी रिसेंटली कुछ ईयर्स में। तो रिसेंटली हमने आलोक इंडस्ट्रीज का इंसॉल्वेंसी प्रोसेस देखा था, उसके बाद बातें की जा रही है कि फ्यूचर रिटेल के साथ भी वो हो सकता है। अभी फिलहाल के केस में जो है सिंटेक्स के साथ रिसेंटली हुआ इंसॉल्वेंसी प्रोसेस, अभी Reliance Capital के साथ ये चीज़ें हो रही है। Reliance Capital का जो है इंसॉल्वेंसी प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और उसी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट इस वीडियो में बताना चाहूँगा फ्रेंड्स मैं आप लोगों को, इसलिए प्लीज़ वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो भी इंटरेस्टेड है इस पर्टिकुलर शेयर को बाय करने के लिए और जिनके पास भी इस शेयर की होल्डिंग है उनके लिए। तो बिना स्किप करे देखिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि फ्यूचर में जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएंगे इस पर्टिकुलर शेयर के बारे में वो मैं आप लोगों के साथ टाइम टू टाइम शेयर करता रहूँगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स देखते हैं कि क्या हो रहा है इस इंसॉल्वेंसी प्रोसेस के पार्टिशन में। Adani, Tata AIG among the bidder for Reliance Capital, ये दो बड़े नाम हैं जो इस पर्टिकुलर जो बिडिंग प्रोसेस में आ चुके हैं और ऑलमोस्ट 54 बिड्स जो है रिसीव हो चुकी है Reliance Capital के लिए। तो Reliance Capital की जब बात आ रही है फ्रेंड्स, ये बहुत बड़ा इंसॉल्वेंसी प्रोसेस हो सकता है, इसलिए इतने बड़े-बड़े प्लेयर आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे Reliance Capital has consolidated debt of around 40,000 crore rupees with nearly 23,000 crore of verified claims. तो 23,000 करोड़ तो वेरीफाइड क्लेम्स का ही यहाँ पे डेप्थ हमें जो है देखने को मिला है। और यहाँ पे देखिए आप, बहुत सी कंपनीज जो है यहाँ पे इंटरेस्टेड है, जिनमें येस बैंक भी है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स येस बैंक में बहुत बड़ी-बड़ी एंटिटीज जो है पैसा इन्वेस्ट कर रही है। 10,000 करोड़ तक के इन्वेस्टमेंट बहुत अलग-अलग इन्वेस्टमेंट फर्म्स जो है प्लान कर रहे हैं येस बैंक में खरीदने के लिए। तो फिलहाल के केस में येस बैंक जिस प्राइस रेंज में मिल रहा है, जिनको भी खरीदना है अभी समय है, या इसके लिए जो 10 से 12 के रुपीस में जो प्राइस है वो बेस्ट प्राइस रहेगी, क्योंकि आने वाले कुछ सालों में येस बैंक बहुत ही ज़्यादा इमर्ज होके निकलने वाला है। तो यहाँ पे तो हम Reliance Capital की बात कर रहे हैं, 54 जो पर्टिकुलरली जो है यहाँ से फर्म्स है जिन्होंने जो है Reliance Capital के ऊपर बिडिंग लगाई है, जिनमें से बहुत से फर्म ऐसे हैं वो डायरेक्टली पूरा रिलायंस का जो एंटिटी है उसको ही बाय करने जा रहे हैं, ना कि सब्सिडरीज को बाय करने के लिए जा रहे हैं। तो अगर सब्सिडरीज की अगर बात करेंगे तो उसमें बहुत कुछ आता है, Reliance Capital आता है, रिलायंस की जो बाकी सब्सिडरीज है इसी के अंडर, जो कि ये है Reliance Securities, Reliance Commercial Finance, Reliance Home Finance, वो सब आती है। तो इस 54 में ऐसी भी बिडिंग्स है जिन्होंने कुछ एंटिटीज बात कर, बाय करने की बात करी है, और कुछ ऐसी भी बिडिंग्स है कि जो डायरेक्टली पूरा Reliance Capital खरीदनी चाहती है। तो बहुत अच्छा ये इंसॉल्वेंसी प्रोसेस रहेगा। लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स एक चीज़ जिसके लिए मैं पर्टिकुलरली ये वीडियो बना रहा हूँ वो सुनना प्लीज़ लास्ट तक, कि रिसेंटली जो है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने सिंटेक्स को बाय किया था। तो क्या किया था उन्होंने? उन्होंने शेयर्स राइट ऑफ कर दिए थे, उन्होंने सारे शेयर्स राइट ऑफ कर दिए, शेयर को डीलिस्ट कर दिया और उसके बदले जो रिटेल इन्वेस्टर फंसे पड़े थे उस शेयर में, उनको क्या मिला? कुछ भी नहीं। शेयर डीलिस्ट होगा, ना बेच सकते थे दो दिन से लास्ट जब वो प्रोसेस फाइनल हुआ था, ना खरीद सकता था कोई। तो इस तरीके की चीज़ें यहाँ पे है क्या, वो हमें जानना बहुत ज़रूरी है। रिलायंस कैपिटल में अभी तक कोई अपडेट ऐसा आया नहीं है बिडिंग में कि जहाँ पे नए जो बायर्स जो इंटरेस्टेड है उन्होंने ऐसा रूल लगाया कि वो राइट ऑफ करना चाहते हैं। लेकिन इसका मतलब ऐसा है क्या कि इस न्यूज़ में या कहीं पे अपडेट नहीं है कि राइट ऑफ करेंगे या नहीं, तो इसका मतलब राइट ऑफ नहीं करेंगे, गलत है। राइट ऑफ हो सकते हैं रिलायंस कैपिटल का शेयर। तो प्लीज़ आई थिंक जब तक ये इंसॉल्वेंसी प्रोसेस के बारे में पूरी डिटेल्स नहीं आती, इसकी प्रोसीडिंग पूरी नहीं होती है, आई थिंक लोगों ने अवॉइड करना चाहिए यहाँ पे पोजीशन बनाना, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर ही होते हैं at the end insolvency process में जो इनोसेंट होते हैं और वो ट्रैप होते हैं। क्यों? यहाँ पे मैं आप लोगों को होल्डिंग्स एक बार बताना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग सिर्फ 1.51% है, लेकिन सबसे ज़्यादा होल्डिंग देखिए फ्रेंड्स 94.85%, ऑलमोस्ट 95% का होल्डिंग सिर्फ रिटेलर्स के पास है। क्यों? क्योंकि ये शेयर चीप हो चुका है और उसके वजह से जो है लोग काफ़ी ज़्यादा जो है इसको एक्सपेक्ट करके बाय कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं लोगों को ऐसा लग रहा है कि अदानी ने अगर बाय कर लिया या फिर टाटा ने अगर बाय कर लिया तो ये शेयर काफ़ी ज़्यादा दूर तक जाएगा। ये सही है कि अगर ये बाय करते हैं और कंपनी को ऐसे ही लिस्टेड रहने देते हैं मार्केट में तो ये शेयर काफ़ी अच्छे प्राइजेस को टच कर सकता है। लेकिन उसका क्या अगर ये राइट ऑफ कर दे या यह कंपनी को डिलिस्ट कर दे तो सीधा प्राइस ज़ीरो हो जाएगी, यानी जितना भी पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे लोग उसमें रिस्क इन्वॉल्व होगा। सिंटेक्स के बारे में मैं बार बार मेरे हर एक वीडियो में हमारे व्यूअर्स को बोल रहा था कि यहाँ पे आप प्लीज़ बाइंग पोजीशन ना बनाइए। अगर इंटरेस्टेड है बाइंग करने के लिए और चाहते हैं कि एक अच्छा खासा रिटर्न मिले आपको, तो ऐसा ही पैसा लगाना जो लॉस होने के बाद आपको जो है उसका दुख ना हो। तो बहुत मिनिमम अमाउंट लगाने की रिक्वेस्ट मैं कर रहा था, लेकिन वहाँ पे क्या हुआ, जिन्होंने भी मिनिमम अकाउंट भी लगाया, अमाउंट लगाया होगा रिस्क लेके, वो पैसा पूरा चला गया फ्रेंड्स। तो रिलायंस कैपिटल के बारे में या फिर कोई भी इंसॉल्वेंसी प्रोसेस अगर फ्यूचर में आती है तो उसके सारे क्लॉजेस, सारे रूल्स क्या रखे हैं नए बायर्स ने, क्या नहीं, वो सारा पता किए बिना किसी भी शेयर में जो है इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट में बहुत सारे अच्छे अच्छे शेयर्स है फ्रेंड जो आपको वन एक्स टू एक्स के रिटर्न या फिर thirty percent, eighty percent, seventy percent तक के रिटर्न जो है शॉर्ट टर्म में दे सकते हैं। तो क्या ज़रूरत है बहुत ज़्यादा की जो है एक्सपेक्टेशंस रख के पैसा रिस्क में डालने की। यही मैं आप लोगों को यहाँ पे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने खुद ने भी जो है सिंटेक्स में पैसा लूज़ किया है। तो मैं नहीं चाहता जो मेरे साथ हुआ है वो किसी भी पर्टिकुलर रिटेल इन्वेस्टर्स के साथ हो। तो प्लीज़ फ्रेंड्स बहुत कॉशियस रहेगा यहाँ पे, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना अवॉइड करिएगा, क्योंकि जब तक मेरा पॉइंट तो सही है, आप भी एग्री करोगे कि जब तक क्लियरिटी नहीं आती है कि ये लोग बाय करने के बाद इस शेयर के साथ क्या करने वाले हैं, तब तक हम क्यों बाय करेंगे, क्यों ब्लाइंडली हम कोई बोल रहा है कि ये शेयर बहुत ऊपर तक जाएगा तो क्यों हम बाय करेंगे। तो प्लीज़ अवॉइड कीजिएगा वो चीज़, ताकि आपका जो हार्ड अर्न मनी है वो सेव हो सके। अगर यहाँ पे ये नए बायर्स अलग बोलते हैं कि हम Reliance Capital को बाय करेंगे और वो ऐसे ही रहेगा और वो जो है ओपन मार्केट से जो है उनका शेयर होल्डिंग बढ़ाएंगे, तो डेफिनेटली जो है प्राइस में बढ़ोतरी आएगी। लेकिन अगर राइट ऑफ कर देंगे तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में रिटेल इन्वेस्टर फंस सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे 94.85% ऑलरेडी रिटेल इन्वेस्टर्स ही है। तो यही इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स जो इस पर्टिकुलर शेयर के बारे में मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा था। Thank you for watching this video and please don't forget to subscribe my channel.